दोस्तों, क्या आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से skibidi toilet की animation बनाना चाहते हो? तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना। कैमरामैन जल्दी से फोकस करो।
तो चलते हैं सबसे पहले अपने प्रिज्मा थ्री डी में, और प्रिज्मा थ्री डी ओपन हो रहा है हमारा, और ये हमारा ओपन हो चुका है। तो अब हम इस पर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से फिर हम इसमें अंदर प्रवेश कर लेंगे अपने प्रिज्मा थ्री डी में। और फिर यहाँ पे हमें किसी लोकेशन या किसी मॉडल की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि skibidi toilet का जो मॉडल है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ से हम अपना जो है वो क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और वहाँ पे हम सर्च में क्लिक करेंगे और सर्च करेंगे sketch fab, sketch fab S C A T C H F A A B, sketch fab. और ये सबसे ऊपर वाली जो साइट है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से फिर आ, हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे काफ़ी मॉडल आपको दिख रहे हैं। लेकिन ये जो है आपको यहाँ से जो है आपको पैसे में भी मिलेंगे, आपको प्रीमियम भी है कुछ और फ्री भी है। तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे वेयर हाउस, और वेयर हाउस में हम यहाँ से कोई भी एक जो है सेलेक्ट कर लेंगे। मैं देख रहा हूँ अभी कौन सा कौन सा सेलेक्ट करना है, ये वाला, ये वाला। तो हम जो है यहाँ से ये ये जो गैस सिलेंडर वाला है इस पे क्लिक करेंगे, हम ये वाला डाउनलोड करेंगे। तो चलिए फिर डाउनलोड करते हैं। अच्छा भाई, हाँ, अब यहाँ पे जो डाउनलोड का ऑप्शन है ये, और यहाँ से हम जी एल टी एफ वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे दिख रहा होगा डाउनलोड पे, तो हम इसको यहाँ से ये वाला हम डाउनलोड करेंगे। अभी डाउनलोड हो रहा है, लो डाउनलोड हो गया। हम यहाँ से इसको ओपन करेंगे और my file पे क्लिक करके यहाँ से हम इस तरह से ये एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन जो आ रहा है एक्सट्रैक्ट, यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर लेंगे इसको। इसका भी बहुत फ़ायदा है, मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में। अभी फ़िलहाल हम इसको एक्सट्रैक्ट करके वापस हम यहाँ से अपने प्रिज्मा थ्री डी में चले जाते हैं और यहाँ पे हम थ्री लाइन जो राइट साइड में दिख रही है यहाँ पे हम इस पे क्लिक करेंगे और फिर थ्री डी इम्पोर्ट पे क्लिक करेंगे और ऐसे हम अपनी गैलरी में आ जाएंगे, यहाँ पर फाइल में आ जाएंगे। और यहाँ पे जो हमने डाउनलोड किया था ये वेयर हाउस, और यहाँ से हम सीन्स जी एल टी एफ पे क्लिक करेंगे और ये यहाँ पर आ जाएगा।
तो ये आ गया है हमारा जो मॉडल है वो आ चुका है। तो हम इसको थोड़ा सा जो है सही कर लेंगे। थोड़ा सा जो लाइनिंग आ रही है इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो इसको थोड़ा हम ऊपर की तरफ खींच लेंगे और यहाँ पे रख के अब हमें जो है इसमें हमें टेक्सचर डालने होते हैं और इसमें कलर वगैरह करना होता है, वो मैं आपको सब कुछ बताऊंगा ताकि आप अच्छे तरीके से सीख जाओ। अभी पहले मैं आपको मॉडल दिखा देता हूँ इसमें लाके। तो हम दोबारा अपना skibidi toilet भी यहाँ पर लाते हैं। तो वापस से क्रोम ब्राउज़र में जाके हम यहाँ से skibidi toilet अब हम सर्च करेंगे यहाँ से skibidi toilet, और ये बहुत सारे हमारे सामने skibidi toilet आ चुके हैं। तो हम फिर भी कोई एक इसमें से सेलेक्ट कर लेंगे, जैसा कि हमारे सामने ये है skibidi toilet, ये वाला, इसको हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। तो डाउनलोड के लिए हमें जी एल टी एफ वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना है और यहाँ से हमारा ये डाउनलोड हो चुका है। और फिर इसको एक्सट्रैक्ट करना बिल्कुल मत भूलना, एक्सट्रैक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो आपको फ़ायदा मैं आगे बताऊंगा। चलो चलते हैं, अभी पहले इसको भी हम यहाँ पे ले आते हैं। तो थ्री डी इम्पोर्ट पे ये क्लिक करके यहाँ से लेके आएंगे हम फिर से skibidi toilet. ये रहा हमारा सीन्स, जी एल टी एफ पे ही क्लिक करना है हमें यहाँ से, और ये आ चुका है हमारा। ओह भाई ये क्या हुआ भाई, ये तो हमारे जो है वेयर हाउस से भी बहुत काफ़ी बड़ा निकल गया। तो कोई बात नहीं, प्रॉब्लम वाली कोई बात नहीं है, हम इसको बिल्कुल जो है लेवल में ले आएंगे, बिल्कुल छोटा कर लेंगे हम इसको। यहाँ से छोटा करने के लिए सीन्स पे हमें क्लिक करना है, नीचे वाले पे जो हमारा ये दूसरे नंबर का है। इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, तो इसलिए पहले हम इसे जो है ना सीन्स वाले ऑप्शन को इस पे दो बार टैप करेंगे और यहाँ पे जो नेम का ऑप्शन है इस पे नेम पे क्लिक करके हम यहाँ से सबसे पहले इसका नाम चेंज कर लेंगे ताकि हम जो है इसको आसानी से पहचान सके। तो हम skibidi toilet यहाँ पे लिख लेते हैं ताकि हमारे याद रहे कि हाँ कौन सा जो है मॉडल हमारा कहाँ है, उस पर क्लिक करके हम आसानी से इसको कर सकते हैं। तो अब हमारे सामने ये लेफ़्ट साइड में जो ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन दिख रहा है, ट्रांसफॉर्म पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे इसका साइज़ छोटा करने के लिए ये जो ऑप्शन है, और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। स्केल वाले ऑप्शन सबसे नीचे दिख रहा होगा, ये तीन है, इन्हें तीनों का साइज़ बराबर बराबर रखना है, तो हम छोटा कर लेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये कर लिया। अब दूसरे नंबर वाला भी हम यही करेंगे, zero point zero two, zero point two, ये भी ज़ीरो पॉइंट टू कर लेंगे हम यहाँ से।
और ये हो गया हमारा जो है skibidi toilet, बहुत छोटा हो गया है। अब बिल्कुल ठीक है, अच्छा हो गया है बिल्कुल। अब ये यहाँ के हिसाब से अगर ऐसी बात हो तो फिर इसका साइज़ बढ़ा सकते हैं, और भी कम कर सकते हैं। तो हमारे skibidi toilet का जो है वो फेस दूसरी साइड में है और इसको घुमाने के लिए हम, हमें जो है ये जो लेफ़्ट साइड में आपको ये जो दिख रहा है कोने पे ऊपर की तरफ, इस पे बीच वाले पे क्लिक करेंगे, जो राउंड वाला एरो है, और फिर हमको यहाँ से इसको <clears throat> ऐसे इस तरह से घुमा लेंगे हम। तो गाइज़ अभी खैर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है और मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको जो है और भी सिखाऊंगा इसमें टेक्सचर कैसे डालने हैं, इसमें कलर कैसे करना है, इसको animation kaise देनी है, वो मैं सभी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ताकि आपको हमारी वीडियो जल्दी से जल्द मिल सके। तो मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको सब चीज़ें बताऊंगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
तो भैया कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और नेक्स्ट पार्ट को देखना बिल्कुल मत भूलना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आपको हमारी वीडियो जल्दी ही मिल सके। तो कैमरामैन, हेलो हेलो कैमरामैन, जल्दी से फोकस करो दोबारा फिर।